हलो दोस्तों सफर करना किसे पसले और अगर ये रेलवे का सफर हो तो क्या कहना कभी अपने सोचा है रेलवे अपनी इतिहास अपनी हिस्ट्री को कैसे याद रखते हैं कैसे सेलिब्रेट करता है क्या कभी अपने ध्यान दिया है कभी कुछ लोकोमोटिव से इंजिन के ऊपर क को दिये जाते हैं जब कोई special time को याद रखना हो या किसी चीज को future में भी celebrate करना हो दोस्तों चलो आज इसी के बारे में जानते हैं अगली वर आपका भी travel कर रहे हो तो यह जानने की जरूर कोशिश करेगा क्या पता को celebrity लोकमोटिव आपके भी train को हॉल कर रहा हो इंडिया में 1995 के बाद WP5 लोकमोटिव आ गहे थे फिर भी इनमें लॉंग डिस्टेंस 24 कोशिश ट्रेन को हॉल करने की शमता नहीं थी तब रेलवे ने WP7 लोकमोटिव बनाया जो अब तक के सबसे पाउरफुल पैसेंजर लोकमो दोस्तों जो सबसे पहला लोकमोटिव बना वो है 30201 जिसका नाम नवकिरन रखा दिया गाजयवाद शेट ने इसका नाम नवकिरन दिया जिसका मतलब था New Ray of the Light ये 19th में 2000 को आया अगला लोकमोटिव अगर हम देखें 30202 इसका नाम था नवभार्ति और New Recruitment अगर मैं इ बहुत स्पेशल है दोस्तों अगला लोकमोटिव इस लिस्ट में है मेरा 30227 जिसका नाम चंपालाल रखा गया दोस्तों इसका नाम पहले से चंपालाल नहीं था और ये कोई सेलिब्रिटी लोकमोटिव नहीं था बट इसको चलाते समय इसमें लोको पाइलेट की डेथ हो तब से इसका नाम चंपालाल रखा गया और दोस्तों आपको कभी अगर हम बहुत पहले ध्यान दिया हो कभी कुछ टाइम के लिए इसके उपर लास्ट ट्रिप ऑफ चंपालाल भी लिखा गया था दोस्तों अगली लिस्ट में मेरा है 30295 WP7 जिसका नाम नबजोती रखा गया नबजोती का मतलब होता है new flame of the light यह first WP7 है जो हाउडा शेट को एलोकेट किया गया और इसने अपने इनागुलर रण में हाउडा धनबार डबल टेकर AC Express को हॉल किया दोस्तों अगले लिस्ट में है 30479 जो आपका 50th लोको और रपीम शेट था रोयपूरम शेट का थ जिसका नाम तंगम दिया गया यह दोस्तों होजी अनेबल मतलब है हैड़ ऑन जनरेशन एबलट है इसका मतलब यह ऊपर ओवर हैडवायर से रेक्रिसटी ले सकता है और दोस्तों इसका मतलब थांगम का मतलब होता है गोल्ड या full of joy, precious दोस्तों हम जो भी next P7 की बात करने वाले हैं वो जह है 30509 और ये 30521 दोनों का नाम वरुन दिया गया और ये डियेलडव्लू द्वारा बनाया गया पहला की सतें दोस्तों ते लटा लूडा बारी आपका बीजर क्लез बनाने शुरू किया और यह दोनों लोकोमोटिव आसपास ही बने थे 30509-142-2017 को बना और 30521-83-2017 को बना वरुन का मतलब होता है दोस्तों लॉड अप दे वॉटर इस लिस्ट में दोस्तों जो अगला लोकोमोटिव है वो है 30543 जिसका नाम ओजर्स है और दोस्तों यह अज अगली इस लिस्ट में है 30573 कावेरी यह दोस्तों इरोट शेट का पहला थ्री फेज़र डबले पी 7 था इसलिए इसका नम कावेरी रखा गया और इसमें उदय एक्सप्रेस का सबसे पहली बार हॉल किया था उसकी इनागुरल रहन पर दोस्तों अगली दो लिस्ट में जो इसका मतलब है नवगदी इसका मतलब होता है न्यू स्पीड दोस्तों यह जितनी भी सेलिबरी लोकोमोटीव से रेलवे इन्हें यूस करता है जब कोई नए ट्रेन की शुरुवात होने वाली होती है तब हमेशा देखेंगे जैसे किसी हमसफर की शुरुवात भी तो सब्सक्राइब कीजिए